प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Shivshankar Vyas, assistant professor, government law PG college Bikaner, LLB third year की क्लास हमारी drafting pleading, और हमने अपनी पिछली क्लास में चर्चा शुरू की थी सेट ऑफ प्रतिसाधन या मुजराई की, और हमने मुजराई का अर्थ और विधिक मुजराई लीगल सेट ऑफ पर अपनी चर्चा की थी। आज हम बात कर रहे हैं इक्विटेबल सेट ऑफ सामयिक मुजराई की, कि जब प्रतिवादी वादी से विधिक रूप से धनराशि वसूल करने का अधिकारी तो नहीं है। लीगल सेट ऑफ में हमने क्या बात की थी पिछली क्लास में कि वह क्या होगा, निश्चित धनराशि होगा और वह विधिक रूप से उसकी मांग करने का हकदार होगा। प्रतिवादी क्या है, वादी से प्रतिसाधन जो मुजराई की मांग कर रहा है उसका उसके पास में लीगल इंटाइटल है। लेकिन जब इक्विटेबल की बात कर रहे हैं तब हम कह रहे हैं कि प्रतिवादी वादी से विधिक रूप से तो धनराशि वसूल करने का अधिकारी नहीं है, लेकिन साम्य के सिद्धांत के आधार पर प्रतिवादी वादी से धन वसूल करने का अधिकारी होता है, तो हम इसे इक्विटेबल सेट ऑफ कहते हैं। और इसकी उत्पत्ति इंग्लैंड के इक्विटेबल कोर्ट्स जो थी, साम्य न्यायालय हैं, उससे हुई और भारत के न्यायालयों ने साम्य के सिद्धांत के आधार पर इससे मान्यता दी। हम इसकी बात करते हैं ऑर्डर बीस रूल टेन में। अब बात आती है जिस प्रकार से हमने लीगल सेट ऑफ की शर्तें की बात की थी, उसी प्रकार से हम इक्विटेबल सेट ऑफ की बात करें तो यहाँ पर पहली शर्त है धनराशि या संपत्ति के वसूली के लिए दावा होना चाहिए। वो हमने वहां पर भी देखा, यहाँ पर भी क्या दोनों चीज कॉमन क्या आ रही है कि धनराशि या संपत्ति की वसूली के लिए दावा किया गया है। अब यहाँ पर दूसरी इंपॉर्टेंट शर्त क्या आ रही है कि मुजराई सेट ऑफ प्रतिसाधन की मांग उसी संव्यवहार से उत्पन्न होनी चाहिए, यानी कि जो आप प्रतिवादी द्वारा वादी से मुजराई की जब बात की जा रही है तो ट्रांजैक्शन सेम होना चाहिए। तीसरी चीज, रकम अनिर्धारित हो सकती है। वहां पर हमने क्या बात देखी थी कि रकम निर्धारित होनी चाहिए। क्रॉकरी वाला उदाहरण हमने देखा था, एक जगह उसने कहा क्रॉकरी टूट गई तब उसे सेट ऑफ नहीं किया गया, लेकिन जब उसने कहा दो हजार रुपये की क्रॉकरी टूट गई तो दो हजार रुपये तक क्या हुआ, सेट ऑफ किया गया। वहां पर हमने बात की थी विधिक रूप से हकदार होना चाहिए, लेकिन हम यहाँ पर बात क्या कर रहे हैं कि विधिक रूप से तो है ही नहीं साहब, इसीलिए वो इक्विटेबल में आ रहा है, तो यहाँ पर लिमिटेशन एक्ट लागू नहीं होगा। चौथी चीज क्या आ रही है कि मर्यादा विधि लागू नहीं होगी। पांचवी, ऐसी जो मांग की जा रही है वह प्रथम सुनवाई फर्स्ट हियरिंग में ही की जानी चाहिए। बात नंबर छह, कोर्ट फीस नहीं लगती और सेट ऑफ करना या ना करना ये क्या है, कोर्ट का विवेक का अधिकार है। तो हमारे सामने इक्विटेबल सेट ऑफ के लिए क्या आया, सबसे पहली चीज धनराशि या संपत्ति वसूली के लिए दावा होना चाहिए, प्रतिसाधन की मांग उसी स्वयं व्यवहार से उत्पन्न होनी चाहिए, अनिर्धारित रकम हो सकती है, मर्यादा विधि लागू नहीं होगी, ऐसी मांग प्रथम सुनवाई के समय की जानी चाहिए, कोर्ट फीस लागू नहीं होगी और सेट ऑफ करना या ना करना ये कोर्ट का विवेकाधिकार है। अब हम इस इक्विटेबल जिसमें सेम ट्रांजैक्शन की बात आ रही है उस पर हम बात करें एग्जाम्पल, जहां धोबी अपने वेतन के लिए वाद संस्थित करता है वहां प्रतिवादी नियोजक धोबी द्वारा खो दिए गए कपड़ों की कीमत के लिए मुजरा की मांग कर सकता है, प्रतिसाधन की बात कर सकता है। देखिए सेम ट्रांजैक्शन है, क्या हो रहा है, धोबी अपने वेतन की मांग कर रहा है, यानी कि यहां पर वह वादी हो गया। अब नियोजक यानी कि जिसने उसे, जिसके लिए उसने कपड़े धोए, लॉन्ड्री की, वहां पर वो क्या आ रहा है, नियोजक हो गया। और वह क्या कह रहा है अब कि साहब धोबी द्वारा खो दिए गए कपड़ों की कीमत की सेट ऑफ की जाए, किया जाएगा। एग्जाम्पल नंबर दो, ए ने बी के विरुद्ध किसी मकान के बारे में सह अंशधारी होने के आधार पर वाद दायर किया। ए ने बी के विरुद्ध किसी मकान के बारे में सह अंशधारी होने के आधार पर वाद दायर किया। बदले में बी ने यह बचाव लिया कि उसने विवादित मकान को बंधक से छुड़वाया और हाउस टैक्स भी चुकाया। यहाँ इसका दावा प्रतिसाधन के रूप में स्वीकार किया जा सकता है क्योंकि वह सेम ट्रांजैक्शन के अंतर्गत उत्पन्न हुआ है और मर्यादा विधि भी लागू नहीं होगी क्योंकि हमने बात की है इक्विटेबल की। अब हम बात कर रहे हैं difference between legal set off and equitable set off. विधिक एवं सामयिक मुजरा में क्या अंतर है? विधिक मुजरा की बात करें तो ये केवल निश्चित धनराशि के लिए होता है, जबकि सामयिक मुजरा की हम बात करें तो यहाँ पर राशि निश्चित भी हो सकती है और अनिश्चित भी हो सकती है। विधिक मुजराई में ये आवश्यक नहीं है कि वादी तथा प्रतिवादी दोनों धन की मांग एक ही संव्यवहार के दौरान उत्पन्न हुई हो, सेम ट्रांजैक्शन होना आवश्यक नहीं है। जबकि इक्विटेबल में हम बात करें तो क्या बात आएगी, एक ही संव्यवहार के दौरान उत्पन्न होना चाहिए। लीगल की हम बात करेंगे तो इसके अंतर्गत उसी धनराशि की मांग की जा सकती है जो परिसीमा अवधि में हो तथा वैध रूप से वसूल करने योग्य हो। जबकि इक्विटेबल की हम बात कर रहे हैं तो उस धनराशि की भी मांग की जा सकती है जो लिमिटेशन से बाहर है और जो व्यक्ति विधिक रूप से उसे वसूल करने योग्य नहीं है उसकी भी वह क्या कर सकता है, यहाँ पर डिमांड कर सकता है। फोर्थ, न्यायालय इस पर विचार करके न्याय निर्णय करने के लिए बाध्य होता है। जब लीगल सेट ऑफ की बात आएगी तो हम क्या कह रहे हैं कि कोर्ट यहाँ पर क्या है, बाउंड है कि वह उसको सेट ऑफ करवाएगा।
जबकि इक्विटेबल में ये कोर्ट के सविवेक पर निर्भर करता है कि वह ऐसा करे या नहीं करे। एंड लास्ट, जब लीगल की हम बात करेंगे तो उस पर कोर्ट फीस लगती है और इक्विटेबल में कोर्ट फीस नहीं लगती। तो इस प्रकार से हमने अपनी इन दो क्लासों के अंतर्गत मुजराई, सेट ऑफ, प्रतिसाधन, किसी भी नाम से इसे पेपर में पूछा जाए उसके ऊपर हमने चर्चा की। जो मूलतः क्या बात कहता है, दो नंबर की हम बात करेंगे साधारण शब्दों में कि वादी द्वारा धन की वसूली के लिए चलाए गए वाद में प्रतिवादी की वादी से धन की प्रतिमांग ही क्या कहलाती है, सेट ऑफ, प्रतिसाधन या मुजराई कहलाती है। और फिर आगे हो गया दो नंबर का क्वेश्चन कि आपसे पूछा जा सकता है कि मुजराई के कितने प्रकार हैं, तो दो प्रकार हो गए। फिर आपसे एक सात नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि difference between legal set off and equitable set off, और पूरे टॉपिक को बड़े क्वेश्चन के रूप में आपसे पूछा जा सकता है। इसलिए आपका ये टॉपिक पूरा अच्छी तरीके से तैयार हो गया। आगे हम नया टॉपिक शुरू करेंगे। Thank you.